नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
सर्वाइकल कैंसर से बचाव के लिए सरकार लगवाएगी टीका। Jharkhand सरकार महिलाओं को सर्वाइकल कैंसर से बचाव का टीका लगवाएगी। हालांकि यह कोविड के वैक्सीन की तरह निःशुल्क नहीं होगा। स्वास्थ्य विभाग ने सब्सिडाइज कीमत पर सर्वाइकल कैंसर से बचाव का वैक्सीन उपलब्ध कराने का प्रस्ताव तैयार किया है। कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद सर्वाइकल कैंसर से बचाव के लिए वैक्सीन उपलब्ध कराई जाएगी। आईएमए के आंकड़े बताते हैं कि वर्ष 2021 से 22 में Jharkhand में एक लाख सत्ताईस हज़ार महिलाओं को स्क्रीनिंग के बाद एक सौ पंचानवे संदिग्ध महिलाओं की पहचान की गई थी। सर्वाइकल कैंसर के मरीजों की बढ़ती रफ्तार की वजह से इस वर्ष दो लाख सत्तर हज़ार महिलाओं की स्क्रीनिंग का लक्ष्य रखा गया है। Jharkhand में बालू घाट बंदोबस्ती की प्रक्रिया शुरू। बालू घाटों की बंदोबस्ती पर लगी रोक को एनजीटी ने हटा लिया है। इसके साथ ही अब बालू घाटों की टेंडर प्रक्रिया शुरू करने में जेएसएमडीसी जुट गया है। वहीं पूर्व में जिलों को भेजे गए बालू घाटे के फाइनेंशियल बिड की प्रक्रिया भी अब शुरू होने जा रही है। दूसरी तरफ पूर्व से बंदोबस्त 18 बालू घाटों से बारिश की वजह से बालू उठाव पर रोक है। यह रोक 10 जून से 15 अक्टूबर तक रहती है। बता दें 15 अक्टूबर से यह रोक हटने पर 18 बालू घाटों से बालू का उठाव भी आसानी से हो सकेगा। वर्तमान में स्टॉकिस्ट या दूसरे राज्यों से बालू की आपूर्ति हो रही है, पर 15 अक्टूबर के बाद राज्य में बालू की उपलब्धता सुलभ हो जाएगी। गोड्डा को एक और नई ट्रेन की सौगात। गोड्डा जिले को एक और नई ट्रेन की सौगात मिली है। गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे की पहल पर गोड्डा से टाटा के लिए नई ट्रेन खुलेंगी, जिसका परिचालन जल्द ही शुरू हो जाएगा। सांसद डॉक्टर दुबे ने अपने फेसबुक वाल पर इस ट्रेन के परिचालन की समय सारणी को साझा किया है, जिसमें सांसद ने संताल के विकास में एक नया अध्याय जोड़ने का जिक्र किया। नए ट्रेन को लेकर जिलेवासियों को इंतजार है। नई ट्रेन की शुरुआत जल्द ही कर दी जाएगी। इसको लेकर मालदा व आसनसोल डिवीजन की ओर से रोड मैप तैयार किया जा रहा है। गुमला में बच्चों के लिए बनेगा पुस्तकालय। गुमला जिला के ग्रामीण क्षेत्र के गरीब व मध्य वर्ग के बच्चों को अब प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, ना ही दूसरे जिला व राज्य जाने की जरूरत पड़ेगी। गुमला प्रशासन छात्रों के लिए बेहतर पहल की है। छात्रों के लिए गुमला में बिरसा मुंडा पुस्तकालय शुरू हो रहा है। गुमला शहर के कचहरी परिसर में बिरसा मुंडा पुस्तकालय बन रहा है। निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। नवंबर माह तक पुस्तकालय का भवन बन जाएगा। प्रशासन के अनुसार 15 नवंबर को बिरसा मुंडा की जयंती पर पुस्तकालय का उद्घाटन होगा।
देवघर एयरपोर्ट में खत्म होगी फ्लाइट कैंसिल की समस्या। विजिबिलिटी कम होने से देवघर एयरपोर्ट पर फ्लाइट लैंडिंग नहीं करने व रद्द होने की समस्या जल्द ही खत्म होने वाली है। देवघर एयरपोर्ट के रनवे पर इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम लगाए जाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने देवघर एयरपोर्ट में इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम लगाने के लिए रनवे का सर्वे पूरा कर लिया है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ने मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन व डीजीसीए को प्रस्ताव भेज दिया है। dumka किशोरी हत्याकांड मामले में पुलिस ने की चार्जशीट दाखिल। dumka के चर्चित पेट्रोल कांड में पीड़िता की हत्या के मामले में पुलिस ने न्यायालय में चार्जशीट दाखिल कर दी है। यह चार्जशीट सौ से अधिक पन्ने की है, जिसे तैयार करने में बारह सदस्यीय एसआईटी को दस दिन का वक्त लगा है। हालाँकि अदालत में चार्जशीट दाखिल करने के बाद भी पुलिस का अनुसंधान जारी है। आरोप है कि dumka में 23 अगस्त को अहले सुबह चार बजे के करीब अपने घर में सोई एक किशोरी पर पेट्रोल छिड़क कर दो युवक शाहरुख हुसैन व नईम उर्फ छोटू खान ने आग लगा दी थी। बोकारो डीसी शिक्षक की भूमिका में नजर आए। बोकारो डीसी कुलदीप चौधरी ने गुरुवार को कसमार के कमलापुर स्थित कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में बारहवीं की छात्राओं को भौतिक विज्ञान के विद्युत तरंग का पाठ पढ़ाया, जिसके अलावा विद्यालय की शिक्षिकाओं को भी पढ़ाई का तौर तरीका बताया। दरअसल प्रखंड के दौरे पर पहुँचे श्री चौधरी उस वक्त शिक्षक की भूमिका में आ गए जब कस्तूरबा में बारहवीं की छात्राओं से रूबरू हो रहे थे। पहले डीसी ने छात्राओं से पढ़ाई लिखाई और खाने पीने से लेकर अन्य सुविधाओं को जाना, फिर डीसी ने छात्राओं की कक्षा ली। नक्सली पोस्टर से हड़कंप, 11 सितंबर को माओवादी बंदी। पुरुलिया के बड़ा बाजार थाना क्षेत्र के बड़ा बाजार बलरामपुर राज्य सड़क के चंदरपुर तथा मार्गसोल गाँव के समक्ष कई बिजली के खंभों, पेड़ों तथा माइलस्टोन पर माओवादी पोस्टर मिलने से हड़कंप मच गया है। खबर पाकर इलाके में पुलिस पहुँची और पोस्टरों को हटा दिया। तृणमूल कांग्रेस के भ्रष्टाचार के खिलाफ 11 सितंबर को माओवादी ने बंद बुलाया है और पोस्टर में इसे सफल बनाने का ऐलान भी किया है। माओवादी पोस्टरों में लिखा हुआ है कि खेला होगा, इस बार हम लोग खेलेंगे, जो तृणमूल का झंडा पकड़ेंगे उनके हाथ काट दिए जाएँगे। पोस्टर में तृणमूल नेताओं को धमकी भी दी गई है। पलामू में शॉर्ट सर्किट से करोड़ों की बाइक शोरूम खाक। झारखंड के पलामू जिले में एक शोरूम सह गोदाम में आग लगने से एक 80 वर्षीय महिला की मौत हो गई और करोड़ों रुपए मूल्य के लगभग 300 दोपहिया वाहन जलकर खाक हो गए। पुलिस ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। घटना गुरुवार रात करीब 11 बजे पलामू के मेदिनीनगर कस्बे में हुई। आग पर काबू पाने के लिए दमकल की पाँच गाड़ियों को लाया गया था, जिसे शुक्रवार सुबह करीब साढ़े आठ बजे बुझा दिया गया।
स्थानीय पुलिस थाने के प्रभारी अभय कुमार सिंह ने बताया, शोरूम, गोदाम और सर्विस सेंटर सभी शोरूम मालिक के घर से सटे हुए हैं। बुजुर्ग महिला शोरूम मालिक की मां है। ऐसा लगता है कि उसकी मौत दम घुटने से हुई है। गढ़वा में एक यूनिट ब्लड की कीमत छः हजार रुपये। झारखंड में महाजनी व सूदखोरी प्रथा पर रोक है, इसका सच गुरुवार को सामने आया। बता दें, सदर अस्पताल में प्रसव को आई महिला के लिए परिजनों को जेवर गिरवी रखकर खून खरीदना पड़ा। छः हजार रुपये देकर एक यूनिट ब्लड खरीदने का मामला प्रकाश में आया है। जानकारी के अनुसार नगर उटारी के बिलासपुर गांव निवासी विकास पासवान की पत्नी पूजा को बुधवार को सदर अस्पताल में प्रसव के लिए भर्ती कराया गया। डॉक्टर पुष्पा कुमारी ने पूजा को एक यूनिट ब्लड चढ़ाने की सलाह दी। परिजन ब्लड के लिए भटकते रहे पर व्यवस्था नहीं हो सकी। गुरुवार को एक दलाल ने छः हजार रुपये में एक यूनिट ब्लड उपलब्ध कराने की बात कही। उसके साथ पूजा के देवर अरुण पासवान व जीजा राजू पासवान आरोग्य अस्पताल स्थित ब्लड बैंक गए। वहां से छः हजार रुपये देकर एक यूनिट ब्लड खरीदा। सरकार शीघ्र करेगी निगम चुनाव की घोषणा। विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो एवं पूर्व विधानसभा अध्यक्ष व ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम भोजन के बहाने कोयलांचल का राजनीतिक तापमान बढ़ाकर चले गए। आलमगीर आलम ने कांग्रेस नेताओं के समक्ष यह ऐलान किया है कि सरकार शीघ्र ही नगर निगम का चुनाव कराने जा रही है। इसके लिए कांग्रेस को अपनी तैयारी शुरू करनी चाहिए। विदित हो कि पिछले निगम चुनाव में मेयर पद की लड़ाई में शमशेर आलम दूसरे नंबर पर थे। इस कारण कांग्रेस से वह प्रबल दावेदार हैं। दोनों का आगमन गुरुवार को बिना किसी तामझाम के हुआ। झामुमो एवं कांग्रेस नेताओं तक को उनके आगमन की जानकारी नहीं मिली थी। धन्यवाद। क्या ब्लड खरीदने के लिए झारखंड में आपको भी कीमत चुकाना पड़ता है? यदि हाँ तो आप कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.